कि अपने दुश्मनों पर भारतीय जनता पार्टी सिर्फ ईडी से क्यों केस कराती है, सिर्फ prevention of money laundering act में क्यों केस करवाती है? देश में इतने कानून है, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट है, पूरा आपका सीआरपीसी है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के दुश्मनों में के खिलाफ या भारतीय जनता पार्टी के जो विपक्षी नेता हैं उनके खिलाफ से prevention of money laundering act में क्यों केस होता है? इसलिए होता है क्योंकि इस देश में सिर्फ एक कानून है, prevention of money laundering act, जिस कानून में बेल मिलना लगभग असंभव है। लेकिन आज ईडी PMLA को ड्रग्स की तस्करी के लिए नहीं इस्तेमाल कर रही है, आतंकवादियों के खिलाफ नहीं इस्तेमाल कर रही है, सिर्फ और सिर्फ अपने विपक्षी नेताओं के खिलाफ इस्तेमाल कर रही है कि एक बारी केस हो जाए तो उनको बेल नहीं मिलेगी। और फिर भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता TV पे आके कह सकते हैं कि देखा, इनको तो कोर्ट से भी बेल नहीं मिल रही है, इनको किसी को भी prevention of money laundering act में बेल मिलना लगभग असंभव है। तो आज भारतीय जनता पार्टी, चाहे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के खिलाफ लड़ रहे किसानों को, चाहे भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लड़ रहे विपक्ष के नेताओं को, चाहे मुख्यमंत्रियों को ईडी के द्वारा समन्स भिजवा रही है, क्योंकि वो अपने विरोधियों को चुप करवाना चाहती है, उनका मुंह बंद करवाना चाहती है। लेकिन आज जब दो बुजुर्ग किसानों को दो भैंसों की मौत के लिए अगर ईडी बुला लेती है तो ईडी का पर्दाफाश पूरे देश के सामने हो जाए। अभी तो Arvind Kejriwal को समन किया है, हेमंत सोरेन को समन कर रहे हैं, समन कर रहे हैं, तेजस्वी यादव को समन कर रहे हैं, अब भूपेश बघेल का नंबर आ गया है। जिस स्पीड पर भारतीय जनता पार्टी चल रही है, जब तक लोकसभा का चुनाव आएगा वो विपक्ष के सारे नेताओं को जेल में डाल देगी, क्योंकि इससे अच्छा चुनाव जीतने का क्या तरीका हो सकता है, इससे अच्छ-, इससे आसान चुनाव जीतने का क्या तरीका हो सकता है कि आप अपने सारे विपक्ष को जेल में डाल दीजिए। जेल में ना वो प्रचार कर पाएंगे, ना वो ठीक से चुनाव कर, लड़ पाएंगे और आप चुनाव जीत जाइए।